देश के पूर्व राष्ट्रपति और लंबे समय तक कांग्रेस के संकट मोचक के तौर पर जाने जाने वाले प्रणब मुखर्जी का परिवार कांग्रेस पार्टी से बीते कुछ दिनों में दूर हो चुका है। उनके बेटे अभिजीत मुखर्जी तृणमूल कांग्रेस चले गए और बेटी शर्मिष्ठा मुखर्जी भी पार्टी से दूर हो गई और उन्होंने अपनी एक किताब में तो गांधी परिवार तक पर सवाल खड़े कर दिए। लेकिन अब समय बदल रहा है। अभिजीत मुखर्जी घर वापसी की कोशिश कर रहे हैं और इस वक्त खास बातचीत करने के लिए मुखर्जी साहब हमारे साथ हैं। दादा, शुक्रिया हमें समय देने के लिए। आप 2021 में तृणमूल कांग्रेस चले गए थे और इसके बाद हम देख रहे हैं कि आप उस पार्टी में लेकिन बहुत एक्टिव नहीं रहे। विधानसभा चुनाव हुआ, लोकसभा चुनाव हुआ, आपकी सक्रियता नजर नहीं आई। और अब जो हमें जानकारी मिल रही है, जो हम महसूस कर पा रहे हैं कि अब आप कांग्रेस में घर वापसी करना चाहते हैं, क्या इसके पीछे वजह रही और कब तक ये घर वापसी हम देखेंगे?
देखिए, ये मैं अपना मर्जी से छोड़ा था, लेकिन अपना मर्जी से तो वापस नहीं आ सकता unless and until high command accept करे। आ, लेकिन मैं रेडी हूँ, फिजिकली मेंटली मैं रेडी हूँ। ढाई साल, लगभग पाँच साल चुपचाप बैठे ही थे, क्योंकि वहाँ Election हारने के बाद मुझे काम नहीं करने दिया जा रहा था। This is one of the reason. ये सबको जिनको पता है पता होना चाहिए था, सबको पता है। एनीवे, ओके, पर्सनल वो नहीं है अभी। आ, जब बंगाल में सीपीएम का साथ लड़के बिल्कुल ज़ीरो हो गया, मैं मना किया था, मेरा अपना ऑब्जर्वेशन था, मैं बताया भी था, सबको भी वो किया था, जो सीपीएम के साथ गठबंधन मत करो, अकेला लड़ो। अकेला लड़ने से हो सकता सीट मुझे कम मिले, लेकिन परसेंटेज ऑफ वोट ज़्यादा होगा, हर जगह पे मौका मिलेगा सबको वोट देने का। और जो वोट चला जाता है ना, उसके बाद जनरली वापस नहीं आता है। तो एनीवे, जो हम प्रेडिक्ट किया था, ऑलमोस्ट एक्सपेक्ट किया था वही हो, लेकिन ज़ीरो होगा हम कभी सोचा नहीं था। एंड उसके बाद हमने सोचा था एटलीस्ट कोई रिस्पॉन्सिबल आदमी होगा तो ओनरशिप लेकर कुछ करेगा, but nothing happen like that, nothing has happened. तो मैं गुस्सा आया। In the mean time Mamata ji का टेलीफोन आया, उनका भतीजा का वो आया जो तुम आओ, कम एंड ज्वाइन अस। तो मैं ज्वाइन किया, मैं ज्वाइन किया। इसके बाद ही बहुत सारे घोटाला वगैरह सब कुछ आ गया, सामने आने लगा लगा। तो मेरा लगता है ये मैं इनएक्टिव हो गया, बिल्कुल इनएक्टिव। मैं अपना क्षेत्र में अभी भी जाता हूँ, जो हमारा कांग्रेसी आदमी था अब जो टीएमसी हो गया, सबसे मिलता हूँ, वो भी आता है, मिलता भी है। किसी का कोई मदद चाहिए तो मैं वो कर देता हूँ, जितना मेरा लिमिटेड पावर है उसे करते रहता हूँ। क्योंकि मैं ये कभी नहीं भूलूँगा, पंद्रह साल से एक मुस्लिम डोमिनेटेड जगह से 72% जहाँ माइनॉरिटी है, वहाँ हम बाप बेटा को, हिंदू को वहाँ से पंद्रह साल से चुना, तो उनके लिए मेरा कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी होता ही है। चाहे कोई भी मेरा पास आ जाए, कुछ भी आ जाए, कोई जनरली हॉस्पिटल में एडमिशन करा दो, कोई बैंगलोर गया टिकट रिजर्व कंफर्मेशन करा दो, इसको उसको लिख कर हो जाए तो मैं वही कोशिश करता हूँ। कभी स्टेट डिपार्टमेंट को कभी लिखना पड़ता है, कभी बिजली हो गया, ये सब जो पुराना कॉन्स्टिट्यूंसी में जो काम होता है वो सब करते रहता हूँ।
लेकिन मैं ये पूछना चाहूँगा कि तृणमूल कांग्रेस पहले के मुकाबले मजबूत हुई है लोकसभा चुनाव में। माना जा रहा था कि bjp बेहतर प्रदर्शन करेगी, लेकिन टीएमसी ने जबरदस्त प्रदर्शन किया लोकसभा चुनाव के बावजूद। अभी भी कांग्रेस लेफ्ट के साथ है बंगाल में, तो बदला तो कुछ नहीं है, फिर आपको घर की याद क्यों आ रही है?
पहले से याद आ रहा था, अगर हम Election से पहले ज्वाइन करें तो इमीडिएटली क्रिटिसाइज होता है, टिकट के लिए आ रहा है। हाँ, और वहाँ भी मैं अनकंडीशनली ज्वाइन किया था, मैं कोई बार्गेन नहीं करता हूँ। अगर मुझे काबिलियत समझे, सोनिया जी समझी थी, 2011 में मुझे टिकट दिया, चौवालीस साल से कांग्रेस जीता नहीं, जीत नहीं पाया, मैं वहाँ से रिकॉर्ड बोर्ड के जीत के आया था, दिखाया था। साढ़े तीन साल में तीन Election में जीत चुका हूँ, उसमें एक असेंबली और दो लोकसभा। सो ऐसा मत समझा करें।
क्या ये इसके पीछे एक ये भी कारण है कि हम अधीर रंजन चौधरी लंबे समय से प्रदेश अध्यक्ष है बंगाल के, और अब माना जा रहा है कि अब वो बदले जाएंगे, वैकेंसी हुई है तो
नहीं, वो छोड़िए उसका नो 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 पर्सनल नहीं, नो पर्सनल पर्सनल पर्सनली नहीं, वो नहीं, ऐसा नहीं मैं एक्सपेक्ट करता हूँ मैं जाऊँ मुझे ऐसा बैठा देगा, ऐसा नहीं है। काम करने का मौका आएगा, कोई ना कोई नया आएगा जो कांग्रेस के लिए काम करेगा, और किसी का हाथ पकड़ने का ज़रूरत नहीं है। हाथ पता नहीं कांग्रेस का कितना लाभ हुआ, सीपीएम का तो थोड़ा बहुत लाभ हुआ है, जो पहले अंदर छुपा हुआ था वो बाहर आ गया, आने दो, उस पॉलिटिकल पार्टी बाहर आएगा, ऑर्गेनाइज पार्टी आएगा, कोई वो नहीं है। तो कांग्रेस ओवरऑल रिवाइव हो रहा है थ्रू आउट इंडिया में। अब बंगाल में तो बहुत 77 का बाद तो कांग्रेस है ही नहीं उधर, लेकिन कांग्रेस का वोट शेयर भी कम होते जा रहा है, क्योंकि वो एडजस्ट करते एडजस्ट करते करते करते, तो मेरा यही वो रहेगा, गुंजाइश रहेगा सब Election में, पर्टिकुलरली एमएलए एमपी Election में हर जगह पे कैंडिडेट दिया जाए, कैंडिडेट दिया जाए, कांग्रेस अकेला, बिल्कुल अकेला, बिल्कुल अकेला।
लेफ्ट का साथ छोड़ा जाए और कांग्रेस अपने दम पर चुनाव लड़े। कांग्रेस विकल्प बन सकती है तृणमूल कांग्रेस का बंगाल में, ममता बनर्जी को रिप्लेस कर सकती है।
आज नहीं तो कल, आज नहीं तो कल हो गई। जो जैसा मैंने वापस आ रहा है, आने का सोच रहे हैं, दूसरा आदमी भी सोच सकता है। तो जैसे उनका प्लेटफॉर्म मिलेगा, सबका सेल्फ लाइफ होता है ना, पंद्रह साल हो गया, पंद्रह साल जनरली एक ऑप्टिमम पीरियड होता है, उसके बाद धीरे धीरे सबका सेल्फ वैल्यू कम होता है।
क्या ममता बनर्जी जो जो अपेक्षाएं थी बंगाल की, जिसकी वजह से उनको लाया गया था, क्या वो वो पूरा कर पाई हैं? आपको क्या लगता है?
मैं उसमें बिल्कुल कुछ कमेंट नहीं करूंगा, क्योंकि कमेंट नहीं करूंगा इसमें।
पॉलिटिकली ये रिस्की है। ओवरऑल जो देश में आप कह रहे हैं कि वोटर आ रहा है वापस कांग्रेस की तरफ, इसके पीछे क्या फैक्टर है? क्या एंटी इनकम्बेंसी है दस सालों की मोदी सरकार के खिलाफ, या ये Rahul Gandhi की मेहनत है जिसकी वजह से
थोड़ा बहुत एंटी इनकम्बेंसी है, लेकिन mainly mister Rahul Gandhi and Priyanka ji. मैं एक चीज़ बताता हूँ, मैं टीवी में देख रहा था, इंदिरा गांधी जी का पोती प्रियंका गांधी जी एआईसीसी का ऑफिस के सामने रास्ते पे ज़मीन पे बैठे हुए हैं और दो तीन पुलिस वाले उनको खींच रहे हैं।
प्रोटेस्ट कर रही थी वो?
हाँ, खींच के वहाँ से उठाने का कोशिश कर रहे हैं। तब मुझे इमीडिएटली याद आया, इंदिरा जी को उतना तो नहीं, लेकिन ऑलमोस्ट उस टाइप का ही हेकल किया गया था सेवेंटी सेवन में, सेवेंटी सेवन में। एंड she is practically, हम लोग जो सोचते हैं, हम लोग जो सोचते हैं ये इंदिरा गांधी टू, तो उसी में ही बहुत सारे वोटर्स बहुत सारे इकट्ठा होंगे, कांग्रेस फिर वापस आएगा। लेकिन इसका एट्टी परसेंट है कंट्रीब्यूशन ऑफ Rahul Gandhi जी यात्रा।
ठीक है, आप तो तारीफ कर रहे हैं Rahul Gandhi की, प्रियंका गांधी की, लेकिन आपकी बहन शर्मिष्ठा मुखर्जी जी ने एक किताब लिखी, आत्मकथा लिखी, उसमें दादा के डायरियों के हवाले से बहुत सी बातें कही जिसमें सीधा निशाना गांधी परिवार और खास तौर पर Rahul Gandhi थे। आ, आप पहली बार बात कर रहे हैं, इसके बाद हम जानना चाहते हैं कि आपके क्या विचार है और क्या आपको नहीं लगता कि ये जो किताब है, ये जो शर्मिष्ठा मुखर्जी के बयान है, ये आपके रास्ते की रुकावट बन सकते हैं कांग्रेस में?
नहीं, ऐसा मैं नहीं समझता हूँ, क्योंकि किताब हमने पिताजी का डायरी तो मैंने देखा नहीं। सेकंड, शर्मिष्ठा मुखर्जी जो लिखा वो जो समझी उसको एक्सप्रेस किया। पिताजी अभी जिंदा नहीं है तो उनको इधर प्रोटेस्ट कर सकता, नहीं तो उसको कुछ कर सकता है। मेरा यही कोई ख्वाहिश था और विश था, ये किताब पब्लिश नहीं होना चाहिए था इमीडिएटली, क्योंकि पिताजी कुछ ही इसमें बोला था जो जिस टाइम पे लिखा गया था उसका थोड़ा देर, काफ़ी देर बाद उसको अपना डायरी वगैरह पब्लिश होना चाहिए। एक जनरल इसमें टॉपिक्स में बोला गया था। कारण नहीं है, बहुत सारे आदमी लिविंग है, उसका वो है, उसमें आँच आता है, आ सकता था।
क्या लगता है फिर आपको, क्यों आपकी बहन ने ये जल्दबाजी की?
क्यों किया नहीं, क्यों किया that only she knows, I can not answer on her behalf. वो सिस्टर ही जाने।
तो आपकी बात तो हुई होगी, आपकी बहन है, आपने उनसे
नहीं, मैंने बोला था तुमको, बोला था भाई तो पब्लिश होने के बाद जब मुझे बताया जो इसको तुमको छपना नहीं चाहिए।
उसमें कही हुई बातों से आप क्या इत्तेफाक रखते हैं कि नहीं रखते? आप मानते हैं कि सारी बातें जो है वो सब सही है?
नहीं नहीं, उसमें नहीं, जो हम नहीं देखा मैं उसको पढ़ा भी नहीं है पूरा। She has given me book but I have not read it.
Okay.
हाँ, ऐसा नहीं है जब गुस्सा से नहीं वो पढ़ा, ऐसा नहीं है, क्योंकि मुझे ये पता है पिताजी किसी से पॉलिटिकल डिस्कशन घर पे नहीं करता था, ज़िंदगी में कभी नहीं किया, एंड कभी हम लोग का इनकरेज नहीं किया जो तुम पॉलिटिक्स में उनका साथ दखलदारी करो और उनका साथ वो करो, नहीं किया। मुझे
लेकिन डायरिया उन्होंने जो डायरी में लिखी उसके हवाले से शर्मिष्ठा जी ने लिखी।
नहीं नहीं बेटा, वो देखो आई कंट्रोवर्सी बन जाएगा, I don't try to make it controversy. हाँ, डायरी में देखा नहीं, सो आई कैनॉट कन्फर्म।
लेकिन क्या ये आपके रास्ते की रुकावट नहीं बनेगी दादा? आप
वो तो I I cannot decide, high command will decide.
आपको लगता है कांग्रेस हाईकमांड इतना उदार दिल दिखाएगा कि अभिजीत मुखर्जी वापस आना चाहते हैं तो उनको जरूर लेगा, बेशक पिछले दिनों में जो विवाद।
I always hope for the best.
लेकिन यही एक सवाल लोगों के मन में जरूर आएगा कि अभिजीत मुखर्जी कांग्रेस में रहे, फिर कुछ मतभेद के बाद टीएमसी में गए, वहां पे उन, उनका मन नहीं लगा, उम्मीदें जो थी या जो आपके आपके विचार थे,
कुछ नहीं, मुझे कुछ पद नहीं मिलेगा, कुछ नहीं मिलेगा, मैं अपना घर पे तो रहूँगा।
तो भाज तो व्हाई नॉट bjp? एक विकल्प bjp भी तो है बंगाल में, अब वो मजबूत एक विकल्प है।
हाँ मजबूत है साहब, अभी तो हट गया, सीट कम हो गया उनका, और bjp आके मुझे बोलेगा ना, अभी तक तो बोला नहीं, और बोलने के बाद हम डिसाइड करेंगे, बट प्री डिसाइड प्री डिटरमाइंड ये नहीं, जचेगा नहीं, जचेगा नहीं, जचेगा नहीं, जचेगा नहीं।
bjp bjp ये आप तय कर लिया है कि bjp नहीं जाएगी,
हाँ, एज ऑन डेट यस। और ऐसा तो नहीं है जो कोई मुझे, ऐसा नहीं है कांग्रेस को भी मुझे आके सीनियर कोई बंदा ने बोला, कोई आदमी ने बोला, लेकिन मेरा जितना सपोर्टर्स है, पीयर्स है, दे इनडायरेक्टली बोलता है भाई क्यों अभी बैठे हो, अभी आओ, अभी आओ, जाने से तो काम करना पड़ेगा, ये आदमी तो काम करने
तो आपने अपनी तरफ से ये प्रस्ताव दिया है, आपने संदेशा भिजवाया है कांग्रेस लीडरशिप,
इसके बाद ही पहुंच जाएगा, इसके बाद ही पहुंच जाएगा ना। बट मैं अपॉइंटमेंट मांगा जब आपसे मिलना चाहता हूँ, अपॉइंटमेंट जैसे आएगा मैं जाकर बोलूँगा
ठीक है। और आप अगर आते हैं बंगाल में, बंगाल कांग्रेस के लिए आप क्या आगे रोड मैप देखते हैं कि ठीक है, कहना बड़ा आसान है कि लेफ्ट को छोड़ो, अकेले लड़ो, लेकिन क्या बंगाल में कांग्रेस की वापसी आपको लगती है इतनी आसान होगी?
ना। दस साल से पहले मेरा जो हिसाब से है, पहले उसके ऑर्गेनाइजेशन बनाना पड़ेगा, एंड वो ऑर्गेनाइजेशन होंगे कम्युनिस्ट पार्टी जैसा डेडिकेटेड जो पहले था, एंड वो बोलने से आसान नहीं होता क्योंकि सब कुछ अभी हो गया लेना देना का। रूलिंग पार्टी में रहने से बहुत कुछ फैसिलिटीज मिलता और अपोजिशन में ये तो बिल्कुल ही नहीं मिलता, तो उनको थोड़ा प्रोटेक्शन देना पड़ेगा। ये भी हम ये नहीं बोलेंगे तुम झंडा उठा किसी के साथ झगड़ा करो, लड़ाई करो, नो, ये कांग्रेस का फंडा नहीं है।
क्या इस बार लोकसभा चुनाव में, आखिरी सवाल है मेरा, कांग्रेस को लेफ्ट की बजाय टीएमसी के साथ गठबंधन करना चाहिए था, शायद सभी सीटों पर bjp को रोका जा सकता था, आपको लगता है?
सब में तो नहीं हो सकता, लेकिन काफ़ी पॉजिटिव रिजल्ट होता।
इससे बेहतर परिणाम होता।
हाँ, बहुत अच्छा भी।
भविष्य में बंग, बंगाल में कांग्रेस को लेफ्ट छोड़कर टीएमसी के साथ अलायंस करना है अगर टीएमसी चाहे।
टीएमसी चाहे तो टीएमसी को तो भी चाहना चाहे तो, तो देखते हैं टीएमसी कब तक रहेगा।
ठीक है दादा, हम भी देखते हैं। तो Abhijit Mukherjee बेहद एक विनम्र स्वभाव के व्यक्ति हैं और तृणमूल कांग्रेस गए तो, लेकिन जाहिर सी बात है मन नहीं लगा, अब घर वापसी आ, की इनको उम्मीद है और इन्होंने कांग्रेस लीडरशिप से समय भी मांगा है, कांग्रेस में वापसी करना चाहते हैं और कह रहे हैं कि जैसे ये कांग्रेस में वापसी कर रहे हैं उसी तरीके से बंगाल में कांग्रेस का जो खोया वोट बैंक है, जनाधार है, वो भी वापसी करेगा, लेकिन उसके लिए कांग्रेस को लेफ्ट का साथ चलानी होगी और अगर जरूरत पड़े टीएमसी तैयार हो तो टीएमसी के साथ राजनीति करनी होगी। क्या Abhijit Mukherjee के इस बयान को गंभीरता से कांग्रेस लीडरशिप लेगी और क्या इनकी घर वापसी होगी, बड़ा सवाल है। लेकिन अगर Abhijit Mukherjee घर वापस आते हैं कांग्रेस पार्टी में तो इसे एक बड़े डेवलपमेंट के तौर पर देखा जाएगा, क्योंकि एक जमाने में सोनिया गांधी के जो करीबी नेता रहे, चाहे वो ए के एंटनी रहे या प्रणब मुखर्जी रहे, अहमद पटेल रहे, इनके जो, इनकी जो अगली पीढ़ियां हैं वो कांग्रेस में अहम पदों पर नहीं रही, कुछ बाहर चली गई। अब क्या वो वक्त बदलेगा, ये तो वक्त ही बताएगा।